अब दूसरा अलजवडाई की मेथड है पेयर आफ लीनियर एक्वेशन इंटूबेल बाई एलिमिनेशन मेथड दूसरा अपका अलजवडाई की मेथड है पहले क्या था सब्स्ट्ट्यूशन उससे पहले जो था वो ग्राफिकल मेथड था तो सबका एक्जामपल कुछ बता मेथड से तो आप वर्ट्स वाले प्रॉलम भी कर सकते हैं पहले एक्वेशन के से फॉर्म करेंगे वहां सिखाएंगे अभी है कि इसको अलिमनेशन मेथड से करना कभी क्या होगा क्वेड़ को दिया रहेगा कि पर्टिकुलर मेथड जीसे अलिमिनेशन मेथड से ही करना है तो आप अलिमनेशन मेथड से करेंगे अगर सस्षियोशन मेथड से दिया हुआ थिसे करेंगे अपने मं एंपने मं से हमेंसा Elimination method को follow करते हैं तो question यह है first इसका equation one or two यह है अब इसमें करना क्या है नाम ही है Elimination eliminate करना किसको करना coefficient को किसके coefficient को तो x या y को यह आपके मर्जी पर इपन करेगा जो आपको आसान दिखे और simply कभी-कभी क्या होता है कि add से या subtract से हो जाता है या फिर क्या होता है कि मल्ट सम नंबर से multiply करके coefficient को equate किया जाता है यहाँ यहाँ पर एक्स है और यहाँ पर इस x का कॉप्शन 2 है यहां 3 है तो आप देखे कि किस से multiply करेंगे तो सिंपल नंबर देखना है जिससे यह दोनों equal हो जाए तो बहुत बार नहीं समझ में आता था सिंपल नंबर है जिसमें 3 से भी दिवाइड होगा तो डिवाइड होगा तो दोनों के सेम साइन होगे सब्ट्रेक्ट करने से eliminate होगा या कोई कहेगा कि नहीं हम इसको 3 से इसको 2 से करेंगे तो इसक्स वाइड और यहां 6y तो यहाइड coordinate होगा तो डिपेंड करता है कि आप eliminate किसको करना चाहते हैं यहां दोनों आसान है कभी कभ़ार x kell eliminate करना असान है एक से कर लेंगए और सबसे बढ़िबात है कि बच्चों को जो गयर जिसको करना चानी कोई दिक्कत नहीं है आब तो आप अगर मुझे कहेंगे तो को भी करके हम दिखा देंगे जो एक्स को कहेंगे करता है कि आप किसको करना चाहते हैं इसे थ्री एक्स प्लस 2y अभी मैंने बता है कि अगर one into two और subtract करना होगा ऊपजिस रहेगा तो add कर देंगे equation two को क्या करना है three से और क्या करना है subtract तो यहाँ से six four y and twenty two पूरे multiply करना है और three से करेंगे तो six x nine y twelve subtract करेंगे 4y minus 9y minus 5y and 10 y equals to 10y minus 5 minus 2 तो y मिल गया अब y मिल गया तो किसी एक में substitute कर दे 1 या 2 किसी में substitute कर दे तो x निकल जाएगा तो putting y equals to minus 2 minus 2 in 1 we get 3x 2 into minus 2 11 3x plus 4 15 x equals to 5 x equals to 5 or y equals to minus 2 आया अपर वेरिफाई कर दे लिकते हैं 5 into 3 15 minus 4 11 ठीक है और 10 minus 6 4 यह भी ठीक है तो यह यह answer होगा second question है 8x plus 5y equals to 9 and 3x plus 2y equals to 4 इसमें इसमें आप अगर y को eliminate करना चाहते हैं तो इसको 2 से multiply कर दें इसको 5 से multiply कर दें इसको 5 से multiply कर दें इंप्लाइज 16x 10y 18 और 15x 10y 20 subtract करना है तो सब्ट्राक्ट करना है तो साइन चेंज होगा 16x minus 15x x and minus 2 x equals to minus 2 direct आगे और x equals to minus 2 put कर देंगे किसी एक में तो putting x equals to minus 2 in 1 we get 8 into minus 2 5y equals to 9 5y equals to 9 plus 16 25 y equals to 25 by 5 5 5 तो x equals to minus 2 y equals to 5 put कर के देखे 8 into 2 16 minus 16 and 25 तो 9 हो गए true है 3 into 2 minus 6 and 10 plus 4 तो यहां से आप put कर के verify करेंगे third question है x by 10 तो यहां पर fraction type दिखता है इसा कुछ है नहीं मुश्किल 2 से आप देखे कि किसको पहले eliminate करना x को करना है या y को eliminate करना equation 1 तो पहले equation 1 को फ़रा था x y 10 y by 5 14 and x by 8 y by 6 कुछ लोग क्या करेंगे कि 10 और 5 का LCM लेके simple linear बना लेंगे नीचे fraction में कुछ रहने ही नहीं देंगे यहां भी LCM लेके कर लेंगे ना भी करें तब भी होगा ना भी करें अजिसा कुछ नहीं है कि हम इस तरह से करें तभी होगा अगर आप चाहरे हैं कि हम fraction महीं solve कर लें हम नहीं LCM ले तब भी होगा मुझे एक्स को मालो eliminate करना और एक्स के कॉफिसेंट को देखते हैं कि क्या करेंगे तो यहां पर आप किस से multiply करेंगे यहां देख रहे हैं अब 10 है तो अगर माले जे कि हम यहां पर 1 लानना चाहते हैं तो इसको 10 से multiply कर दिए इसको किस से कर दिए 8 से multiply कर दिए इसको किस से कर दिए 8 से multiply कर दिए सो एक्वेशन वन को किसी ने कर दिया 10 से multiply equation 2 को किसी ने कर दिया अवर आसानी से दोनों के क्या होगा कॉफिसेंट एकसे होगे तो LCM लेने की ज़गत नहीं पर और लेंगे तब भी बनेगा 10 से multiply करने के पाज ये क्या होगा X 2Y 140 8 से करने के पाज X और 8Y6 को हम लिख देते हैं 4Y, 3Y और कितना 120 करना क्या है दोनो X को eliminate करना है subtract करना होगा subtract X cancel 2 माइनस 4 बाइ 3 Y और 140 माइनस 120 20 6 माइनस 4 2 बाइ 3 Y इक्वाल स्टो 20 Y इक्वाल स्टो 20 इन्टो 3 बाइ 2 10 कितना आ गया 30 Y आ गया 30 Y का फेल्यू पूट कर दे 1 में Y इक्वाल स्टो 30 In equation 1 We get X by 10 30 by 5 equals to 14 X by 10 6 This is the 14 And X by 10 This is 8 And X equals to 80 So X आ गया 80 Put करेंगे तो यह 8 हो जाएगा और यह 6 8 और 6 14 होता है यह 10 और यह 5 15 होता है आंसर सही है X equals to 80 And Y equals to 30 आप copy पे पीछे में Put करके Verify कर लेगे क्योंकि आपका कैलक्लेशन तो अच्छा नहीं होता मालूम है आप practice करेंगे अब है कि किसी ने खाज नहीं हम LCM लेके हम simple एक linear बना लेते हैं बिल्कुल कोई नीचे में fraction नहीं रखेंगे तो 10 और 5 का LCM ले लेंगे तो 10 ही है तो 2X और प्लस सारी X प्लस 2Y और यह कितना हो जाएगा 140 equation 1 नीचे 10 LCM था वह जाके 14 से multiply हो जाएगा और 8 और 6 का 24 तो 3X प्लस 4Y और 24 इंटू 15 कितना 360 24 इंटू 15 15 इंटू 4 60 तो यह equation 2 हो गया अब अगर अलिमिए टू करना एक्वेशन 1 इंटू 3 मिनस एक्वेशन 2 3 से multiply करना 3X प्लस 6Y 420 and 3X प्लस 4Y 360 minus 6 minus 4Y 2Y and 420 minus 360 60 Y equals to 30 तब भी Y क्या आएगा 30 आएगा तो आपको जैसे स्वाल्व करना है करें Y equals to 30 put कर देंगे putting putting Y equals to 30 in equation 1 we get we get X 60 140 X equals to 80 तब भी X equals to 80 and Y equals to 30 आएगा तो जैसे solve करना है वैसे कर सकते हैं कोई दिक्कत हाँ नहीं कर दो कर दो कर दो